रूस यूक्रेन युद्ध के बीच आ रही अगली खबर पुतिन को और जादा परिशान कर सकती है क्योंकि यूक्रेन के युद्ध में जलंस्की की सेना में नई ताकत भरने के लिए अमारिका ने बहुत बड़ा फैसला किया है और अमारिका ने यूक्रेन को दो ला करोड के हतियार देने का ऐलान किया है पश्चमी मीडिया में इसे पुतिन को मिटाने वाला पूनी पाकेज कहा जा रहा है और पंदरा अगस्त की रात को यूक्रेन में अब कुछ भी हो सकता है जलंस्की ने अपनी स्पेशल फोर्स से एक वीडियो बनवाए और फॉरन उसे बाइडन को भीज दिया इस वीडियो को बहुत गोर से देखिए और समझे कि वीडियो बनाने का मकसद क्या रहा कि पूर्वी बखनूत का वीडियो है और यहां योग्रेन की स्पेशल फोर्स ने रूस के एक कट्बे को घेर करवा रहा है रूस के सैने करंगे हाथ पकड़े गए हैं और फिर देखिए क्या हुआ के बजए पाणि पाणियो व क्या ऑ्लप से तेखिवा पाणियो थी तो भाण अ करष के कंट thrill और यही बात जेलंस की बाइडन को बताना चाहते हैं क्योंकि उसके बदले उनको बाइडन से एक बहुत बड़ी खुश्खबरी का इंतजार है जु को बाइडना रचोंकि ले लेड़ी के लेड़ी उनको जा वैसला देलीों। बेस त्रिल्बे वोने ब्लैट पु प्रावमों फ्लंगू पीशी स्खोड़ेंगे या था मुझे द्वोग जावलिव रूस के छुपे हुए सैनिकों को योकरेन अब चुन-चुन कर भार रहा है जैलंस्की ने साफ साफ कह दिया है कि रहम दिखाने की कोई जरूरत नहीं रूस के सैनिकों को बक्षा ना जाए अब यही वीडियो जब जैलंस्की ने जो बाइटन के पास बेजा तो फोन पर वहां से टाली बजाने की आवाज आई और जैलंस्की को यकीन हो गया कि उनका मकसद पूरा हो गया इस वीडियो को देखने के बाद बाइटन का यकीन कुछ-कुछ पक्का हो गया है उन्होंने पुतिन को हराने के लिए बहुत बड़ा फैसला ले लिया है पुतिन की फॉज गेर कर मारी चाहे पुतिन के फाइटर जेट यूपरेन में ही गिरा दिये चाहे इसके लिए बाइटन कुछ भी कर वो जरने को तयार हो चुके है जैलन्सकी को बचाने के लिए अमेरिका अब गंगाल होने को तयार है जैलन्सकी को बचाने के लिए अमेरिका अपना सबकुछ दाओं पर लगाने को तयार और इसलिए अब अमेरिका ने जैलन्सकी के बैंक खाते में 21 मिलियन डॉलर से ज्यादा की रकम डालने का फैसला किया है रुपए में बदलेंगे तो ये रकम 1,75,000 करोड यानि पौने 2,00,000 करोड रुपए होंगे जो अब सैलन्स की को मिल सकते हैं 1,75,000 करोड रुपए से वाइडन पुतिन को रोकना चाहते हैं रूस को हराना चाहते हैं वो नाटो को पुतिन के गुस्से से बचाना चाहते हैं की उपर हमले हो रहे हैं खार की उपर कबजा करने के लिए पुतिन तयार बैठे हैं ओदेसा में रोज मिसाइल गिर रही है जपरेज्या पर दिन रात तोप से हमले हो रहे हैं ऐसे ही अटैक को देखकर बाइडन को एसास हो गया है कि अब जैलेंस्की से कुछ होने वाला नहीं है ऐसे ही हम लोगों को रोकने के लिए बाइडन ने बड़ा फैसला किया और पॉरण 21 बिलियन डॉलर जैलेंस्की को देने का फैसला किया इसमें से 13 बिलियन डॉलर जैलेंस्की को युद्ध करने के लिए दिये जाएंगे जबकि 8 बिलियन डॉलर जैलेंस्की को फिर से बनाने और राहत के काम के लिए दिये जाएंगे लेकिन हालात तो ऐसे हैं कि जैलेंस्की को लगता है कि पूरा का पूरा फंड अब युद्ध में जूपना पड़ेगा कह सकते हैं कि अब तक यूपरेन की युद्ध में जहां एक तरफ पुतिन मिसाइल और कामिकाजे भूंग की बरसाथ करते रही है तो दूसरी तरफ हैं धमाकों के बीच जैलेंस्की पर डॉलर की बारिश होती रही है जैलेंस्की को बार-बार लिफ्ट कराने की कोशिश अब तक जारी है जाहिर है कि अब जैलेंस्की को पुतिन की फॉट से लड़ने के लिए फिर से नई पावर मिलने बाली है ये ऐसी फायर पावर है जो अगर टार्गेट पर लगी तो पुतिन के युद्ध को भोज बना सकती है इतनी जादा पंडिंग और नए हधियारों के सामने रूस के लिए भी ये युद्ध लड़ना आसाम नहीं हो ऐसे में सवाल है कि क्या युद्ध धब 2023 के आखिर तर चलेगा और क्या 2024 में भी रूस के साथ जंग जारी रहेगी ये सवाल इसलिए क्योंकि रूस के हमलों का सामना करते हुए भी अब जैलैंस्की के दोनों हाथों में लड़्ों है पुतिन के रास्ते में बैरिकेड लगाने के लिए जैलैंस्की को और पावरफुल बनाया जा रहा है वाइट हाउस की बजट में देशक शालंदा यंग ने कॉंग्रिस को एक चित्थी लिखी है जिसमें कहा गया है कि योकरेन को बचाने के लिए वारन बड़ा कदम उठाना पड़ेगा योकरेन को दी जा रही सैने मदद और फंडिंग को लेकर अमेरिका में अब सवाल उठने लगे हैं और बाइडन से सवाल पूछे जा रहे हैं कि अमेरिका क्यों योकरेन में लगातार अपने डॉलर ध्रोक रहा है इस वर्ष एपी एनो आर्सी के एक ओपीनियन पोल में ये बाद सामने आई थे जब 48 प्रतिशत लोगों ने योकरेन को फंड देने का समर्थन किया था अमेरिका के लोग अब ज्यादा समर्थन नहीं कर रहे हैं योकरेन में इस स्वक्त यद्ध निर्णायत मोड पर है और रूस इस स्वक्त हर मोर्चे परहावी है खेर सौन को वापिस हासल करने के बाद से जैलेंस की कोई बड़ा कमाल करके नहीं दिखा पाए है और अमेरिका के लोगों को भी ये लगने लगा है कि योकरेन एक ऐसा कुआ बन चुका है जिसमें निवेश करने से कोई फायदा नहीं है उनकी रखम ढूबनी तय है क्योंकि जैलेंस की ज्यादा वक्त तक रूस को नहीं रोख पाएंगे अब तक अमेरिका में योकरेन के लिए 113 बिलियन डॉलर की मन्जोरी दी जा चुकी है 113 बिलियन डॉलर का मतलब है 9,35,000 करोड रोपह ये इतनी रखम है जैसे पूरी तरह स्क्रीन पर लिखना भी आसान नहीं है योकरेन जुद के लिए इस फंडिंग का मतलब है कि इसमें जैलन्सकी के लिए हथियार भी है वहाँ री कंस्ट्रक्शन का बजट भी है आम लोगों की मदद भी है एक तरह से ये योकरेन के गोद लेने जैसा है और उसकी आर्मेर रूस से जुद लड़ना है जिसे पुतिन बार बार कह चुके हैं कि नैटो अब योकरेन मेर रूस से जंग लड़ रहा है उनकी ठकर योकरेन से नहीं बलकि नैटो के हथियारों और उसकी फौद से हो रही है